गुड मोर्निंग बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे अलफाबेट, जिसको हम हिंदी में बढ़ माला कहते हैं तो शुरू करते हैं बच्चों, सबसे पहले ए से सुरू करेंगे A for Ant, इसपे लिंग देखेंगे A, N, T Ant, Ant means G, T A से और भी मीनिंग होते हैं, जैसे Apple A, P, P, L, E Apple, Apple means Same और भी मीनिंग होते हैं A से, Aeroplane Spelling है A, E, R, O, P, L, A, N, E Aeroplane, Aeroplane means Hawaii जहाज अब बच्चों, अब हम B से देखेंगे B for Bell B, E, W, L, Bell Bell means Ghandi B से और भी मीनिंग होते हैं, जैसे की B, A, T Bat, Bat means Balla फिर आगे देखेंगे B से B, A, W, Ball Ball means Ghandi और भी B से मीनिंग होते हैं, जैसे Bus Spelling B, U, S Bus, Bus means Bus अब अच्चों हम C से देखेंगे C for क्या होता है, C for Crow C, R, O, W Crow, Crow means Cowa C से और भी मीनिंग होते हैं, जैसे Cow C, O, W, Cow Cow means Guy और भी मीनिंग होते हैं C से C, A, T Cat, Cat means Billy और देखेंगे C से Camel होता है C, A, M, E, L Camel Camel means उंट अब बच्चों हम D से देखेंगे मीनिंग को D for Dog D for Dog D, O, G Dog Dog means कुता D से और भी मीनिंग होते हैं Dunkey D, O, N, K, E, Y Dunkey Dunkey means गधा और भी देखेंगे D से Duck D, U, C, K Duck Duck means बतक और D से देखेंगे D, O, W, L Doll Doll means गुडिया अब बच्चों D तक हो गया अब हम आगे चलते हैं E से E से देखते हैं E for egg E, double G Egg Egg means अंडा उसके बाद E से और भी मीनिंग होते हैं हम देखेंगे E से होता है Elephant E, L, E, P, H, A, N, T Elephant Elephant means हाथी और भी देखेंगे E से मीनिंग Eagle E, A, G, L, E Eagle Eagle means चील Eagle means चील E से और भी मीनिंग होता है बच्चों Engine E, N, G, I, N, E Engine Engine means engine अब बच्चों E से हम लोगों ने पढ़ लिया अब हम देखेंगे F से F for fox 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 means लोमडी और भी देखेंगे आप से और भी मीनिंग होते हैं Fish F, I, S, H Fish Fish means मचली और भी देखेंगे Flag F, L, A, G Flag Flag means जंडा F से और भी मीनिंग होते हैं Frog F, R, O, G Frog Frog means में ढ़क अब हम G से देखेंगे बच्चों घ्यान देजिए G से G for gun G, U, N Gun Gun means बंदूग G से और भी मीनिंग है Graph G, R, A, P, E, S Graph Graph means अंगूर G से और भी देखेंगे Girl G, I, R, L Girl Girl means लड़की अब देखेंगे G से Goat G, O, A, T Goat Goat means बकरी तो बच्चों हम लोगों ने G तक हम लोगों ले मीनिंग ट्यार कर लिया अब देखेंगे H का S से देखेंगे H for hen H, E, N Hen Hen means मुरगी H, U, T Hut और भी देखेंगे H से H for horse H, O, R, S, E Horse Horse means घोड़ा फिर और भी होते हैं H for H for house H, O, U, S, E House House means घर House means घर तो बच्चों H तक हम लोगों ने पढ़ लिया अब इन सभी मीनिंग्स को आप लोग त्यार कर लिजेगा अपने कापी में नोट कर लिजेगा नोटबुक में और इसको दूराकर और इसको याद भी कर लिजेगा याद